नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ नेहा। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। Uttar Korea के नेता और तानाशाह किम जॉन्ग उन अक्सर चर्चाओं में रहते हैं। वैसे तो वो अपने तानाशाह रवैये को लेकर अपने देश में चर्चाओं में बने रहते हैं, लेकिन इस बार किम जॉन्ग उन सिर्फ अपने देश में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में चर्चा बटोर रही हैं, वो भी इंटरनेट यूजर्स के बीच। ऐसा क्यों है, चलिए बताते हैं।
Uttar Korea के तानाशाह के चर्चे आम हैं। तानाशाह नेता किम जॉन्ग उन इस साल दुनिया भर में इंटरनेट यूजर्स के बीच तीसरे सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाले राजनेता बन गए हैं। German data analyst firm Statista के हिसाब से किम के लिए ऑनलाइन खोजों का कुल मासिक औसत 1.9 मिलियन था, जो कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन से पीछे था। ये 7 मिलियन खोजों के साथ सूची में सबसे ऊपर हैं और यूके के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन 2 मिलियन के साथ दूसरे नंबर पर हैं।
तो देखा आपने दोस्तों, किम जॉन्ग उन चर्चाओं में बने हुए हैं, फिर चाहे कुछ अच्छा करने के लिए हो या फिर कुछ बुरा करने के लिए, किम जॉन्ग उन के चर्चे हो रहे हैं। तो आप ये नहीं जानना चाहेंगे कि आखिर किम जॉन्ग उन के चर्चे क्यों हो रहे हैं, चलिए बताते हैं।
इस साल उत्तर कोरियाई नेता से संबंधित सबसे ज्यादा खोजा जाने वाला कीवर्ड वजन घटाना था। जून में 37 साल के किम एक पोलित ब्यूरो सत्र में दिखाई दिए, जहां देखते ही किम जॉन्ग उन के चर्चे मानो पूरी दुनिया भर में होने लगे, क्योंकि उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे उनका वजन काफी कम हो गया है, जिससे उनके स्वास्थ्य के बारे में बातें होने लगी। दक्षिण कोरिया के कुछ खुफिया एजेंसियों ने खुलासा किया था कि किम ने लगभग 20 किलो वजन कम किया है, उन्हें कोई बड़ी स्वास्थ्य समस्या नहीं है।
तो देखा आपने दोस्तों, किम जॉन्ग उन चर्चाओं में बने हुए हैं, फिर चाहे कुछ अच्छा करने के लिए हो या फिर कुछ बुरा करने के लिए, किम जॉन्ग उन के चर्चे हो रहे हैं। तो आप ये नहीं जानना चाहेंगे कि आखिर किम जॉन्ग उन के चर्चे क्यों हो रहे हैं, चलिए बताते हैं।
खुश होना, रोना या गुस्सा करना किसी भी इंसान की अपनी निजी प्रतिक्रिया है, लेकिन आप कैसा महसूस करेंगे जब आपके हंसने, रोने या दुखी होने पर ही सरकार का कंट्रोल हो जाए? सरकार इजाजत देगी तो हंसना होगा और नहीं देगी तो दुखी रहना होगा। जी हाँ, ऐसा ही अजीबोगरीब फरमान Uttar Korea सरकार ने अपने लोगों को सुनाया है। नॉर्थ कोरिया में लोगों के 11 दिनों तक हंसने और शराब पीने पर बैन लगा दिया गया है, क्योंकि इस साल पूर्व नेता किम जोंग इल की मृत्यु की 10वीं वर्षगांठ है। सरकारी अधिकारियों ने जनता को आदेश दिया है कि जब तक Uttar Korea उनकी मृत्यु का शोक मना रहा है, तब तक वो खुशी वाले कामों को ना करें। पूर्व शासक के निधन के 10 साल पूरे होने पर Uttar Korea की जनता पर 11 दिनों का हंसने का बैन लगाया गया है। इस दौरान देश के लोग ना हंस सकते हैं और ना ही शराब पी सकते हैं।
तो दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।